जहां पूरी दुनिया इस समय कोरोना वायरस से परेशान है, दुनिया भर के तमाम देशों कोरोना से निपटने के लिए कोशिश में लगे हुए हैं। वहीं हमारी धरती से जुड़ी एक और खबर सामने आई है जो थोड़ी राहत भरी हो सकती है। ये अच्छी खबर है और ये अच्छी खबर ये है कि ozone Layer का छेद भरने लगा है। पृथ्वी पर फैल रहे प्रदूषण के चलते अंटार्कटिका के साउथ पोल के ऊपर ozone Layer में एक छेद हो गया था जो धीरे-धीरे बढ़ रहा है, क्योंकि चाइना सहित अन्य देशों से प्रदूषण इस तरफ जा रहा था और यही वजह थी कि यहाँ पर ozone Layer में छेद हो गया था। रिसर्च के माने तो पृथ्वी के ऊपर चलने वाली कुछ हवाएं होती हैं जिन्हें जेट स्ट्रीम कहते हैं। ये कई देशों के ऊपर से गुजरती है और यही वजह होती है कि ozone Layer में छेद हो रहा है। लेकिन अब अच्छी खबर ये है कि लॉकडाउन के चलते देशों में प्रदूषण कम हो गया है और जिस वजह से ये हवाएं अंटार्कटिका के दक्षिणी हिस्से की तरफ नहीं जा रही हैं और इससे ozone Layer के छेद में रिकवरी देखी जा रही है और ये छेद भरने लगा है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि ozone Layer का ये छेद पृथ्वी के लिए अच्छा नहीं और इसकी वजह से अल्ट्रावायलेट रेज से नुकसान पहुंचने की संभावना बढ़ने लगी थी। लेकिन अब जब प्रदूषण का स्तर कम हो गया है, क्योंकि देशों में लॉकडाउन लगा है और वाहन फैक्ट्रियां और अन्य प्रदूषण करने वाली चीज़ें बंद हैं, जिसका फ़ायदा ये हुआ है कि प्रदूषण नहीं हो रहा और इससे ozone Layer रिकवरी करती हुई दिख रही है। हालांकि वैज्ञानिकों का ये भी कहना है कि ये रिकवरी हमेशा के लिए नहीं है, ये एक अस्थायी बदलाव है जो सिर्फ अभी प्रदूषण ना होने की वजह से दिखाई दे रहा है। पृथ्वी पर फिर से प्रदूषण बढ़ना अगर शुरू होता है तो ये छेद फिर से उसी स्पीड के साथ बढ़ने लगेगा जिस तरह से ये बढ़ रहा था। हमारी पृथ्वी को कोई नुकसान ना हो अगर ये हम चाहते हैं तो ozone Layer को सुरक्षित रखना होगा और ozone Layer को नुकसान ना हो, क्योंकि यही वो लेयर है जो हमारी पृथ्वी की अल्ट्रावायलेट जैसी किरणों से रक्षा करती है और हमें प्रदूषण को नियंत्रित रखने की ज़रूरत है ताकि हम ozone Layer का नुकसान होने से बचा सकें। इसलिए हमें खुद पर लगाम लगानी होगी और पॉल्यूशन बढ़ने से रोकना होगा ताकि हमारी ozone Layer हमेशा सुरक्षित रहे।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.